Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
लेकिन शिवराज जी, क्या कारण था कि छोटे छोटे गांवों में कोरोना पहुंच गया? जैसे मेरे गांव सेंधवा, वहां पर कोरोना पहुंच गया।
स्वागत है दोस्तों आप सभी का, आप देख रहे हैं एनटीवी निमाड़ न्यूज़ और मैं हूं आपका दोस्त समीर खान। मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले की चार प्रमुख हस्तियों के बारे में आपको ज़रूर जानना चाहिए और जिन्हें जानकर आप गर्व महसूस करेंगे। नंबर 1 पर आते हैं दीपक चौरसिया जी। दीपक चौरसिया जी मीडिया जगत का एक बहुत बड़ा नाम है। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत वर्ष 2003 में आज तक न्यूज़ चैनल से की थी। उसके बाद डीडी न्यूज़, स्टार न्यूज़, एबीपी न्यूज़, इंडिया न्यूज़ और हाल फिलहाल में ये न्यूज़ नेशन में अपनी सेवाएं दे रहे। ये सेंधवा शहर के रहने वाले हैं। इन्होंने 12वीं तक की पढ़ाई सेंधवा शहर की स्कूलों में ही की है। उसके बाद इन्होंने Indian Institute of Mass Communication Delhi से अपनी पत्रकारिता की डिग्री कंप्लीट की। दीपक चौरसिया जी की गिनती भारत के चुनिंदा नामचीन पत्रकारों में की जाती है।
कक्षा पहली से लेकर कक्षा 12वीं तक मैंने पढ़ाई सेंधवा के स्कूलों में की है। ये एक छोटा सा कस्बा है, बड़वानी जिले के अंतर्गत आता है। आज मैं बैठा हूं उस स्कूल में जिसका नाम राष्ट्रपिता के नाम पर है, महात्मा गांधी शासकीय उच्चतर माध्यमिक विद्यालय सेंधवा। ये आदिम जाति कल्याण विभाग यानी ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्ट्री मध्य प्रदेश सरकार द्वारा चलाया जाता है। और मेरे एक साथी गौस मोहम्मद खान, जो मेरे 9वीं, 10वीं और 11वीं और 12वीं के साथी थे और आज स्कूल के अंदर पढ़ा रहे हैं, वो भी मेरे साथ हैं। आइए, अब आपको इस दिन हम आ गए हैं तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं मेरा वो क्लासरूम जिसमें मैंने 11वीं के अंदर पढ़ाई की थी। ये देखिए, डॉक्टर राधा कृष्णन कक्ष, ये अभी वैसा का वैसा मौजूद है, लेकिन अब यहाँ पर शायद ये स्टाफ रूम में कन्वर्ट हो चुका है। ये वो क्लास थी जहां से मैंने 11वीं की कक्षा पढ़ी थी। और मैं
नंबर 2 पर आते हैं अभय जोधपुरकर। अभय जोधपुरकर बड़वानी जिले के सेंधवा शहर के रहने वाले हैं। ये बॉलीवुड के प्लेबैक सिंगर हैं, जिन्होंने साल 2018 में आई शाहरुख खान, अनुष्का शर्मा, कैटरीना कैफ स्टारर फिल्म जीरो में शाहरुख खान के लिए अपनी आवाज़ दी थी। गाने का नाम था मेरे नाम तू, जो कि इस फिल्म का सबसे हिट गाना था। इन्होंने अपने बचपन से ही अपने संगीत कौशल का पोषण किया। 5 साल की उम्र में इन्होंने गाना शुरू कर दिया था और विभिन्न राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताएं जीती थी। 21 साल की उम्र में उन्होंने वर्ष 2013 में मणिरत्न की तमिल फिल्म कदल के लिए अपने पहले गीत मुंगिल तोटम के साथ अपने दिल को छूने वाली आवाज़ से सभी को मोहित कर दिया था और तब से लेकर अब तक ये तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मराठी और मलयालम फिल्मों में धुन और चार्ट बस्टर के लिए जाने जाते हैं।
नंबर 3 पर आते हैं इस्माइल लहरी जी। मीडिया और उसमें होने वाले व्यंग को रचने वाले कार्टूनिस्ट इस्माइल लहरी जी, जिनकी कार्टून की कतरनें आप अधिकतर अपने अखबारों में देखते हो, खास करके पहले पेज पर। तरह तरह के राजनीतिक समसामयिक विषयों में सामाजिक मुद्दों को लेकर कार्टून हमेशा से समाज की चेतना जगाते आए हैं। इसी तरह बड़वानी जिले के निवाली गांव से एक मशहूर कार्टूनिस्ट इस्माइल लहरी का नाम भी बड़ी खूबसूरती से दुनिया भर में लिया जाता है। निवाली के रहने वाले इस्माइल लहरी जी उन चुनिंदा कार्टूनिस्ट में शुमार किए जाते हैं जिन्होंने अपने कार्टून एवं अपने व्यंग के बलबूते पर एक बहुत बड़ा मुकाम हासिल किया है। इस्माइल लहरी जी दैनिक भास्कर के जाने माने कार्टूनिस्ट हैं और इनके कार्टून अखबार ही नहीं बल्कि सोशल मीडिया पर भी छाए रहते हैं। इनके कार्टून में राजनीति से लेकर किसी भी घटना का जिक्र बहुत ही अच्छे व्यंग के साथ होता है। इस्माइल लहरी जी की गिनती पूरे भारत देश के टॉप 10 कार्टूनिस्ट में की जाती है। नंबर 4 पर आते हैं एक्टर अमजद कुरैशी जी। ये बड़वानी जिले के निवाली जैसे छोटे से गांव के रहने वाले हैं। अमजद कुरैशी जी पिछले 12 साल से बॉलीवुड इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, लेकिन इन्हें नाम और पहचान साल 2015 में आई अनीस बज़मी की फिल्म welcome back से मिली, जो कि एक मल्टी स्टार कास्ट वाली फिल्म थी। फिल्म में अमजद कुरैशी ने जॉन इब्राहिम के दोस्त की भूमिका निभाई थी। यही नहीं, इन्होंने हिंदी सिनेमा जगत में 25 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है, जैसे कि गन पे done, trip to bachelor party, crazy Lamhe, crazy love, Babuji Ek ticket Mumbai, Marathi movie Surya, Telugu movie Manja, Kannada movie care of Footpath 2, dream girl, Sultan Mirza जैसी फिल्मों में अब तक ये काम कर चुके हैं।
देगा। चुप, खामोश बैठ। भाई का है, भाभी देके गई है।